मित्रों नमस्कार। मित्रों, हमारे एस्ट्रोसोल कार्यक्रम में आज बहुत बहुत आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम आपके समक्ष रखने जा रहे हैं विंशोत्तरी महादशा के संबंध में अंतिम कार्यक्रम, जिसे जो हमारी सीरीज चल रही थी, जिसके हमने इससे पूर्व तीन एपिसोड आपकी सेवा में प्रस्तुत कर दिए हैं, उसी का आज ये चौथा भाग उपसंहार नामक चौथा भाग जो है आपके समक्ष हम रखने जा रहे हैं। ये कार्यक्रम एक तरह से महर्षि पाराशर ने अंतिम भाग में जो है इसका जो जूस है, जो सत्व है, वो निकालकर प्रकट किया है या रखा है, वही हम आपकी सेवा में प्रस्तुत कर रहे हैं। मित्रों, इसमें जो विंशोत्तरी कार्यक्रम या विंशोत्तरी महादशा के विषय में जो कार्यक्रम है, इसमें जो बची हुई जो बिंदु हैं, यथा यदि पापी ग्रह की महादशा है तो उस समय में विंशोत्तरी महादशा की क्या स्थिति होगी, यदि किसी मारक ग्रह की महादशा है तो उस समय जातक की क्या स्थिति होगी, या शुक्र या शनि, इनमें से किसी ग्रह की महादशा है तो जातक के ऊपर महादशा के अंतर्गत क्या परिणाम होंगे। इसके पश्चात मित्रों, अंतिम और चौथा जो बिंदु है आज का, वो है राजयोग कि जन्म कुंडली को देखते हुए ग्रहों की क्या स्थिति होती है। जब जातक को जन्मजात जब वह उत्पन्न होता है तो ग्रहों की ऐसी स्थिति जन्म कुंडली के अंदर विराजमान रहती है जिन्हें देखकर सहज ही यह अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जातक प्रबल राजयोग लिए हुए है, सौभाग्यशाली है और अपने जीवन में चहुं प्रकार की सफलताओं को अपने जीवन में लेकर वह इस दुनिया में, इस जगत में आया है। तो मित्रों, चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं विंशोत्तरी महादशा का जो प्रथम बिंदु है कि यदि जातक की जन्म कुंडली में कोई पापी ग्रह की महादशा चल रही है, पापी ग्रह से तात्पर्य है कि जिन्हें क्रूर ग्रह भी एक तरह से कहते हैं, जैसे शनि है, मंगल है, सूर्य है, राहु है, केतु है आदि आदि। कुछ कंडीशंस में चंद्रमा और बुध भी इस स्थिति को प्राप्त होते हैं। तो यदि वह पापी स्थिति में है कोई ग्रह, तो पापी ग्रह की महादशा यदि कोई चल रही है और उसमें किसी शुभ ग्रह का, शुभ ग्रह की अंतर्दशा आ जाए तो इस स्थिति में क्या परिणाम होंगे? तो महर्षि कहते हैं कि यदि पापी ग्रह की महादशा हो और शुभ ग्रह की अंतर्दशा हो, किंतु वे आपस में संबंध न रखते हों, असंबंधी हों, तो उसमें, उस स्थिति में पाप फल की प्राप्ति होगी। किंतु वहीं यदि पापी ग्रह की महादशा है, शुभ ग्रह की अंतर्दशा है और वो संबंधी भी हैं, संबंधी और सधर्मी के बिंदुओं को हम अब से पहले के एपिसोड में आप जाके देख सकते हैं, हमने उनको क्लियर कर दिया था। तो मित्रों, यदि वे दोनों ग्रह अपने आप में संबंधी हैं, जिसकी महादशा चल रही है वो और जिसकी अंतर्दशा है वो, यदि दो, दोनों ग्रह आपस में संबंध रखते हैं तो ऐसी स्थिति में भी वे शुभ, बहुत शुभ परिणाम नहीं उत्पन्न करेंगे, लेकिन मिश्रित फल देंगे। चूँकि कभी दोनों ग्रह यदि शुभ होते या त्रिकोण के स्वामी होते या केंद्र के स्वामी होते और फिर संबंध होते तो बड़ी अच्छी स्थिति होती और उस स्थिति में वे शुभ परिणाम उत्पन्न करते। किंतु यहाँ एक पापी ग्रह की महादशा है और शुभ ग्रह की अंतर्दशा है और वह यदि संबंधी हैं तो मिश्रित फल देंगे, कभी अच्छा फल दे देंगे, कभी खराब फल दे देंगे। और यदि असंबंधी हैं तो निश्चित तौर पर पाप फल से जातक को पाप फल, मिश्रित फल जो है, पाप फल देंगे, वो अच्छा नहीं होगा उनके जीवन के लिए। इसके बाद मित्रों दूसरा बिंदु है, यदि मार्केश, यदि जातक की जन्म कुंडली में मारक ग्रह की महादशा है और उसमें किसी शुभ ग्रह की अंतर्दशा है, तो ऐसी स्थिति में मित्रों चूंकि शुभ ग्रह की अंतर्दशा है और मारक ग्रह की महादशा है तो मारक का तात्पर्य होता है मृत्यु। लेकिन शुभ ग्रह की अंतर्दशा होते हुए भी ऐसी स्थिति में जातक की मृत्यु नहीं होगी। मृत्यु तुल्य कष्ट हो सकता है लेकिन मृत्यु नहीं होगी। और यहाँ यह भी देखना बहुत आवश्यक होता है कि आयु दाय, आयुर्दाय का जो प्रकरण है जन्म कुंडली से, ये हमें जांच लेना चाहिए कि जातक की आयु जो है इस समय में, जबकि किसी मारक ग्रह की महादशा चल रही है, उस स्थिति में ये देखना बहुत आवश्यक है कि क्या जातक की आयु का जो काल है वह दीर्घजीवी है, अल्पकालिक है या वह मध्यायु को लिए हुए है। तो उससे भी ये अंदाज़ा हो जाता है कि जो मारक ग्रह की जो महादशा है उसमें परिणाम जो आने वाले हैं वो किस प्रकार के हो सकते हैं। किंतु इसके अलावा भी मित्रों, यदि शुभ ग्रह की अंतर्दशा है तो महर्षि उस समय मृत्यु नहीं बताते हैं, वो कहते हैं इस समय मृत्यु संभव नहीं है। किंतु मारक ग्रह की महादशा हो और पापी ग्रह की अंतर्दशा हो तो उस स्थिति में मृत्यु संभव है। उस समय मृत्यु को टालना बड़ा मुश्किल है। और यदि मान लीजिए आयु की भी जन्म कुंडली में आयु बल भी जो है, आयु की स्थिति भी जो है, हम ये देख रहे हैं कि वह जो है अच्छी नहीं है, तो फिर समझ लीजिए कि शत प्रतिशत मृत्यु संभव हो सकती है। आज के इस संदर्भ में मित्रों, इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए हम अपने तीसरे बिंदु को आपके समक्ष रखते हैं। महर्षि कहते हैं कि यदि शनि और शुक्र दो अपने आप में मित्र ग्रह हैं और ये अपने आप में इस मैत्री भाव को इस प्रकार प्रकार प्रकट करते हैं कि यदि मान लीजिए शनि की महादशा है तो शुक्र उसे सहायता करते हैं और शुक्र की यदि महादशा है तो शनि उसे सहायता करते हैं, यानी कि शुभ परिणाम देते हैं। वह कैसे संभव है कि मान लीजिए वृष लगन है जातक का या तुला लगन है, यानी कि शुक्र की, शुक्र ग्रह की दोनों राशियों में से कोई सा भी एक लग्न है और उसमें शनि का अंतर चल रहा है, शुक्र की महादशा और शनि की अंतर्दशा है, अथवा मकर लग्न है या कुंभ लग्न है और शनि की महादशा है और शुक्र की अंतर्दशा है। इन दोनों ही स्थितियों में यहाँ एक विशेष बात यह भी ध्यान रखने योग्य है कि जहाँ अन्य महादशाओं में हमने यह पढ़ा है या अध्ययन किया है कि संबंधी होना या न होना वह परिणाम पे असर डालता है, प्रभाव डालता है, उसी आधार पर हम इसके परिणामों को प्रकट करते आए हैं। किंतु शुक्र और शनि के संदर्भ में संबंधी होना या सधर्मी होना कोई आवश्यक नहीं बतलाते हैं। वह कहते हैं कि इस संदर्भ में इनका इतना ही पर्याप्त है कि ये दोनों मित्र हैं और यह सिर्फ संभव जो है शुक्र और शनि के लिए ही है कि ऐसे में संबंधी होना आवश्यक नहीं है। और यदि ये एक दूसरे के संदर्भ में एक की महादशा और दूसरे की अंतर्दशा है तो ऐसे में शुभ परिणाम प्रकट करेंगे। मित्रों, आइए अब हम जो उन्होंने शेष भाग में विंशतिरी महादशा के इस प्रकरण को समाप्त करते हुए अंतिम भाग में उन्होंने कुछ राजयोगों का वर्णन भी किया है। राजयोग मित्रों, ऐसी स्थिति होती है कि जब हम जातक की, किसी भी जातक की जन्म कुंडली को देखकर सहज ही भाव से ग्रहों का अध्ययन करते हुए ये बता सकते हैं कि जातक जन्मजात अपना सौभाग्य लेकर उत्पन्न हुआ है। उसकी कुंडली में ग्रहों की ऐसी स्थिति है कि जिनके होने से उसे हम कहेंगे कि इनकी जन्म कुंडली में राजयोग है। वह क्या स्थिति है? ये मान लीजिए लग्न का स्वामी दसम भाव में है। राजयोग के लिए दसम भाव राज्य स्थान होता है। दसम भाव का मजबूत होना यानी कि लग्नेश का दसम भाव में होना और दसम भाव के स्वामी का भी दसम भाव में होना, नंबर एक। नंबर दो, दसम भाव के स्वामी का लग्न में बैठना और लग्नेश का लग्न में बैठना, दो बात। तीसरा बिंदु ये है कि लग्न के स्वामी का दसम भाव में बैठना और दसम भाव के स्वामी का लग्न में बैठना, ये तीन प्रकार के राजयोग जो दसम भाव से लेकर बनते हैं, महर्षि ने अपने इस प्रकरण में लिखे हैं या बताए हैं। ये राजयोग दसम भाव से बनने वाला है और दूसरा एक और प्रकार का राजयोग है जिसका उन्होंने चर्चा की है, वह है नवम भाव से और लग्न से बनने वाला राजयोग। उसमें मित्रों दसम भाव की जगह नवम भाव को हम काउंट करते हैं, गिनते हैं। इसमें पहले भाव का स्वामी नवम भाव में और नवम भाव का स्वामी नवम भाव में, अथवा नवम भाव का स्वामी लग्न में और लग्न का स्वामी लग्न में, अथवा लग्न का स्वामी नवम भाव में और लग्न का स्वामी नवम भाव में और नवम भाव का स्वामी लग्न में।
इस प्रकार से ये नवम भाव से बनने वाला दूसरे प्रकार का राजयोग महर्षि ने अपने शास्त्र में लिखा है, बताया है। तो इस प्रकार से मित्रों, ये राजयोगों को इस प्रकार से ग्रहों की स्थिति को जन्म कुंडली में देखकर हम ये बता सकते हैं कि जातक की कुंडली में राजयोग बना हुआ है, राजयोग की स्थिति है। और जिस जातक की जन्म कुंडली में राजयोग होता है वह बहुत ही सौभाग्यशाली, भाग्यवान, धनवान, गुणवान, ज्ञानवान और भिन्न भिन्न प्रकार के वाहन, भूमि, भवन, मकान, यश, मान, सम्मान, कीर्ति सब प्रकार से उसके जीवन में चहुं ओर से सुख की बरसात होती रहती है। और वह ये भी कहने में संकोच नहीं करना चाहिए कि ये सब चीज़ें वह जन्मजात ऐसे कुल में उत्पन्न होता है कि वह जन्म से ही इन सब चीज़ों को लेकर उत्पन्न होता है। यदि लग्न आदि की स्थिति पे कोई विपरीत ग्रहों की दशा न हो, दृष्टि न हो, कोई पाप दृष्टि वगैरह ना हो या कोई और पितृदोष आदि ना हो, तो ये राजयोग जीवन भर जातक को अच्छे परिणामों से उसे जो है प्रभावित करते हैं और उसे प्रसन्न रखते हैं। मित्रों, आज का यह है विंशोत्तरी महादशा का चौथा या अंतिम उपसंहार, विंशोत्तरी महादशा का उपसंहार नामक यह प्रकरण समाप्त हुआ। आशा है आपको हमारा यह कार्यक्रम अच्छा लगा होगा। मित्रों, यदि आपको हमारा यह कार्यक्रम अच्छा लगा हो या मन में कोई संदेह रह गया हो इस संदर्भ में, विंशोत्तरी महादशा के संदर्भ में यदि कोई जिज्ञासा आपके मन में जन्म ले रही हो या आपको कुछ पूछना हो तो आप हमें हमारे कमेंट्स में जाके लिख सकते हैं, फ़ोन करके जिज्ञासा अपनी शांत कर सकते हैं और हमसे संपर्क करके आप जो है चर्चा कर सकते हैं। मित्रों, यदि आपको ये अच्छा लगा है तो मित्रों हमारे इस कार्यक्रम को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे ये कार्यक्रम आपको मिलते रहें। आज के लिए इतना ही पर्याप्त है। धन्यवाद, नमस्कार।